देखिए, एनआईए की टीम यहाँ पर मौजूद है, NSG की टीम यहाँ पर मौजूद है, CRPF की टीम यहाँ पर मौजूद है, Delhi Police की anti terror unit special cell की टीम मौजूद है, आईबी की टीम मौजूद है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखाता हूं। ये देखिए, ये जो आप देख पा रहे हैं ये तस्वीरें क्राइम सीन की हैं। सफेद कलर का ये जो पाउडर देख पा रहे होंगे, यही पाउडर, इस तरह का पाउडर वो मौका वारदात से मिला है जिसको NSG की टीम ने और जो एफएसएल की टीम है उसने कलेक्ट किया है। और मैं सीधे आपको अब तस्वीर दिखाता हूं। ये देखिए, जो NSG की टीम है वो यहाँ पर मौजूद है क्राइम सीन पर, और जो डॉग है, जो NSG की टीम का एक डॉग है, वो डॉग लेकर आई है। ये डॉग की खासियत है कि ये स्मेल इसकी काफी तेज है और इस वजह से जो, जो, जो CRPF के स्कूल का जो वॉल है जहां पर ये धमाका हुआ है, वहां आसपास ये जो डॉग्स है उसकी मदद से एविडेंस वो कलेक्ट किए जा रहे हैं। उसके अलावा जो एनडीआरएफ की टीम है, मैं कैमरामैन लोकेंद्र पांडे को कहूंगा कि यहां से आकर दिखाएं कि देखिए ये जो NSG के ऑफिसर आपको कमांडोज ये दिखाई दे रहे होंगे सामने की तरफ, और ये देखिए वॉल जो है धमाके के बाद वॉल भी क्रैक हो गया है, जिसकी तस्वीरें आज तक पर हम आपको एक्सक्लूसिव दिखा रहे हैं। यहाँ पर यहीं पर NSG की टीम ने एविडेंस कलेक्ट करने की कोशिश की है, एफएसएल की टीम ने जो एविडेंस है वो कलेक्ट करने की कोशिश की है। ये वॉल है जहां पर धमाका हुआ है। अब जरा मैं आपको एक और तस्वीर दिखाने की कोशिश करूंगा। ये वॉल है जहां पर धमाका हुआ और तकरीबन एक चौड़ी सड़क है, तकरीबन 30 फुट की ये चौड़ाई है सड़क की, उसके सामने की तरफ यहाँ पर शॉप है। और जब ये धमाका हुआ, भले ही CRPF या तमाम एजेंसियां इसको ऑफिशियली तौर पर लो इंटेंसिटी का ब्लास्ट कहें, लेकिन ये धमाका कितना जोरदार था आप इस बात का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि ये जो शॉप है ऊपर की तरफ जो विंडो है उसमें कांच जो है वो चकनाचूर हो चुका है इस धमाके की वजह से। उसके अलावा शॉप जो ये था उसमें जो भी यहाँ पर होर्डिंग लगी होती है वो नीचे आकर गिर गई, कांच के शीशे तक वो आके नीचे गिर गए। सात बजकर पैंतालीस मिनट पर Delhi Police को जानकारी मिली थी। उसके बाद, और अभी आपको मैं बताऊं कि जो एविडेंस यहां से मिल रहे हैं, जो सिम्टम्स यहां से मिल रहे हैं, ये इशारा कर रहे हैं कि ये आईईडी ब्लास्ट हो सकता है, क्योंकि धमाके के बाद कई जगह पर व्हाइट पाउडर मिला हुआ है। उस व्हाइट पाउडर को NSG की टीम ने, जो Delhi Police की एंटी टेरर यूनिट है और एफएसएल की टीम ने कलेक्ट किया हुआ है। नहीं, बिल्कुल, देखिए हमने सुबह लोगों से बातचीत की थी, वो आई विटनेस जो अपने घर में सो रहे थे और जब धमाके की आवाज सुनी तो वो यहाँ पर पहुंचे, और जब यहाँ पर पहुंचे तो यहाँ पर कई गाड़ियां खड़ी हुई थी, वो गाड़ियां डैमेज हो गई थी पूरी तरीके से। आ, उसके बाद लोकल पुलिस को इस बात की जानकारी दी गई और लोकल पुलिस की टीम यहाँ पर पहुंची। हम करीब जाकर आपको दिखाने की यहाँ पर कोशिश करते हैं कि देखिए एक तरफ दीवार है जहां पर धमाका हुआ, दूसरी तरफ ये कांच बिखरा हुआ आप देख पा रहे हैं। ये जो सामने की तरफ दुकानें हैं, ये दुकानों में जो कांच थे वो कांच टूट करके गिर गए। इतना जोरदार ये धमाका हुआ था। आ, उसके अलावा हम ये कोशिश करते हैं कि आसपास के लोगों से भी बातचीत करने की कोशिश करें। मैडम, क्या आपने आवाज सुनी थी आप उस वक्त क्या?
नहीं, मैं उस टाइम नहीं थी भाई साहब।
लेकिन आसपास के लोगों ने क्या बताया?
अब उन्होंने कहा है कि मतलब शिवलोक तक आवाज गई है यहाँ से। जैसे मेरी फ्रेंड कह रही थी, कहती सुनीता बहुत तेज आवाज आई है कि मतलब पूरी बिल्डिंग हिल गई है।
अच्छा,
हाँ जी, बहुत तेज आवाज आई है। हाँ जी।
तो ये देखिए, ये इस तरीके से जो लोग हैं, हम कुछ और लोगों से भी बात करने की कोशिश करते हैं।
ये गवाह है, ये हमारी दुकान का गवाह है, बल्ला ज्वेलर का।
मेरे सामने धुआं निकला था और मुझे बड़ी धड़कन हुई और मंजन करने जा रहे थे।
आवाज तेज, बहुत तेज आवाज।
हाँ, बहुत तेज। हाँ।
तो आप ये देख पा रहे हैं कि जो लोग हैं वो ये बता रहे हैं कि किस तरीके से सुबह के वक्त जोरदार धमाका हुआ था और धमाके के बाद इस जगह से हमने वो तस्वीरें भी आशुतोष भेजी है कि इस जगह से काफी तेज धुआं उठा, यानी आवाज तेज आई, उसके बाद धुआं उठा, उसके बाद अफरा तफरी मची, जिसके बाद पुलिस को इस बारे में जानकारी दी गई। पुलिस की टीम यहां पर पहुंची। जो ये वॉल है काफी मजबूत वॉल है, लेकिन धमाके के बाद ये वॉल क्रैक हुआ, इस जिसके बाद पुलिस की टीम पहुंची, इस पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ किया गया और खास तौर से ये जो वॉल है, इस वॉल के पास तमाम एजेंसियां जा रही है, खास तौर से एफएसएल की टीम और NSG की वो टीम जो आईडी के मामले में काफी एक्सपर्ट मानी जाती है, वो टीम यहां पर पहुंची है, अपने अपने साथ स्नीफर डॉग्स लेकर आए, एविडेंस कलेक्ट किए जा रहे हैं। बिल्कुल देखिए, हमने मॉर्निंग में भी बताया था चेतना आपको कि जब ब्लास्ट हुआ था तो वॉल पर व्हाइट पाउडर के निशान मिले थे और अब ये जानकारी मिली है कि ये जो ब्लास्ट हुआ था उसके बाद काफी दूर तक जो व्हाइट पाउडर है वो बिखरा हुआ था, जिसको NSG की टीम और एफएसएल की टीम ने उस, उसको उस सैंपल को कलेक्ट किया है, उसको उसकी फॉरेंसिक एग्जामिनेशन की जाएगी। उसके अलावा अगर स्पॉट की बात की जाए तो एनआईए की टीम, इंटेलिजेंस ब्यूरो की टीम, एनडीआरएफ की टीम, NSG की team, local police, special cell, इसके अलावा इन, आ, तमाम सेंट्रल एजेंसियां वो स्पॉट पर मौजूद है। investigation की जा रही है। खासतौर से NSG की टीम आ, जो अपने डॉग्स के साथ, ये स्पेशल डॉग्स होते हैं, ये इनकी स्मेल काफी ज्यादा होती है, वो डॉग्स लेकर NSG की टीम यहाँ पर पहुंची हुई है और जो क्राइम सीन है उस वहां पर जाकर जांच कर रही है। कुछ सैंपल भी कलेक्ट किए हैं NSG की टीम ने, आ, जिनको जिनकी फॉरेंसिक एग्जामिनेशन कराई जाएगी, जिससे ये पता चलेगा कि नेचर ऑफ ब्लास्ट क्या है, किस तरह के एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अभी भी तकरीबन सात बजकर पैंतालीस मिनट पर इस धमाके की जानकारी Delhi Police को मिली थी। उसके बाद से ये पूरा इलाका कॉर्डन ऑफ कर दिया गया था और अभी भी एक के बाद एक जो एजेंसीज है वो यहाँ पर आ रही हैं। एनआईए की टीम भी आई थी असिस्ट करने के लिए, NSG की जो टीम है वो यहाँ पर आई हुई है और अब ऐसा लगता है कि जो एविडेंस है वो कलेक्ट कर लिए गए हैं। डॉग्स की मदद ली गई है, NSG की टीम अपने साथ ये डॉग्स लेकर आई है, उनकी मदद से आसपास के जो इलाके हैं उनको तलाशा गया। सीसीटीवी फुटेज खंगाले जा रहे हैं जिससे कुछ एविडेंस हाथ लग सके। एक बात साफ है कि ये जो धमाका है ये काफी जोरदार धमाका है, आ, क्योंकि हमने लोकल रेजिडेंट से भी बात की, उन्होंने बताया कि वो अपने घर में सो रहे थे और इतना जोरदार धमाका था कि वो सभी उठ गए। उसके बाद यहाँ पर आकर देखे तो धमाके के बाद काफी ज्यादा धुआं उठ रहा था। वो तस्वीरें भी इंडिया टुडे पर हम दिखा रहे हैं। तो फिलहाल मल्टीपल एजेंसी क्राइम सीन पर मौजूद है। व्हाइट पाउडर मिला है जिसको एविडेंस के तौर पर कलेक्ट किया है। फॉरेंसिक एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद ये क्लियर हो पाएगा कि किस तरीके का ये धमाका था। देखिए, इस धमाके के लिए बहुत ज्यादा विस्फोटक का इस्तेमाल किया गया। पहली चीज ये जांच में सामने आई है। दूसरी चीज, जो विस्फोटक है जो धमाका करने के लिए, उसमें कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, कोई मेटल वो नहीं मिला है। अब इसीलिए एजेंसी इस बात से चकरा गई है कि आखिर ये जो बॉम्ब है इसको ट्रिगर कैसे किया गया। इस वक्त ग्राउंड जीरो पर क्या हालत है आपको दिखाऊं। जो NSG की टीम है वो उस साइट पर जहां पर यह धमाका हुआ, ये देखिए सामने की तरफ CRPF School की वॉल है और यहीं पर धमाका हुआ, इसलिए NSG की टीम, ये वो NSG की टीम है जो एक्सप्लोसिव एक्सपर्ट मानी जाती है। पहले एक टीम आई थी जिसने काफी यहां से एविडेंस कलेक्ट किए, सैंपल कलेक्ट किए, उसके बाद जो NSG का कमांडो है खुद दीवार पर चढ़ा हुआ है। तो दरअसल उस पूरे एरिया को कॉर्डन ऑफ किया गया और उसके बाद वहां से तमाम जो एविडेंस है वो एक के बाद एक कलेक्ट किए गए हैं, सैंपल कलेक्ट किए गए हैं और ये सैंपल फॉरेंसिक एग्जामिनेशन के लिए भेजे जाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर अगर बात की जाए तो अगर आप देखें यहाँ पर तो NSG की टीम यहाँ पर फिलहाल मौजूद है। उसके अलावा एनआईए की टीम यहाँ पर आई थी, उसके अलावा Delhi Police स्पेशल सेल के अधिकारी आए थे और इतना विस्फोटक का इसमें इस्तेमाल किया गया था कि आवाज तकरीबन डेढ़ से दो किलोमीटर दूर तक लोगों ने सुनी और इंटेंसिटी इतनी थी कि देखिए वॉल अगर आप देखिए तो वहां पर धमाका हुआ था। लंबी चौड़ी सड़क है, तकरीबन 30 फुट का डिस्टेंस आता है, ये दीवार है और सामने की तरफ ये शॉप यहाँ पर एक से एक है और नीचे अगर आप देखिए तो ये जो एक शॉप के नीचे लगा पूरा कांच का जो ये कांच है पूरा भरभरा कर जैसे ही धमाका हुआ उसकी इंटेंसिटी से जो तेज आवाज हुई, कांच के शीशे वो आपको टूटा हुआ दिखाई दे, दे रहा होगा, पूरा बिखरा हुआ दिखाई दे रहा होगा। लेकिन ये दुकानें जो धमाके के बाद टूटी है, यहीं पर एविडेंस भी तलाश रही है, सीसीटीवी फुटेज यहां से खंगाले जा रहे हैं।